वेल्कम बैक दियर वियोर्स वियर दिस्कुसिंग प्लस्टिव बिलोजी चेकर नमबर फिप्टेन इस बाइज बाइज की वीडियो में चर्चा करेंगे इस पीशीजट डीवर्स्टी कि और एकोसिस्टम की प्रोड़क्टिविटी के लिए इकोसिस्टम की अतवी आवश्यक होती है इसमें सबसे पहले हैं कि बात करेंगे प्रड़ुक्टिविटी के मतलब होता है अमांट ओप और गनिक मैटर सेंथिसाइज़ अब प्रामी थिए जो फ्रडूजर त्वारा अपार्ड्यूर शोटिया जो प्रडूजर द्वारा फि की अधिशाइजी फूद्टी एड ईसी सेटर्डी क्रिक्टिविटी वो हम सब्सक्राइब लिए अगर किसी भी को सिस्टम में स्पीसिस डिवस्टी जब बहु जादा है तो वो उतना ही जादा स्टेवल होगा तेल में फांड एट प्लाट्स वेड मोर स्पीसिस शोड लेस्ट यह तो इस अपनी नॉर्मल पोजीशन में आ जाता है तो जितनी ज्यादा बाइडवस्टी होगी उतनी ही ज्यादा ज्यादा रिकवरी होगी होगी तो इंकरीजिट बायदा बाइडवस्टी उडवाइड रिसे लेंश डुट इसलेंस डुर एकोसिस्टेम अगेंस्ट अगेंस्टोल नेटरल और मेंदे स्टर्वेंसेज एंड इन वीजिन बाइड इलियान स्पिसिस अनूज्याज नावने Although we may not understand completely how species richness contributes to the well-being of an ecosystem, we know enough to realize that rich biodiversity is not only essential for ecosystem health, but imperative for the very survival of the human race on this planet. So, the biodiversity that is not only for ecosystem, is not healthy for the human being. There should not be much difference if the number of ant species is reduced from 20,000 to 15,000, or tree frog disappears from pest and cards. So, the minor variations, minor reductions in biodiversity, there are no direct answers to such questions, but we can develop a proper perspective through an analogy. इसको हम समझने के लिए एक एक्जाम्पल ले सकते हैं, that is given by Stanford ecologist Paul Ehrlich, he gave a hypothesis named Ribet Popper Hypothesis. जैसा किसी एरोपलेन में बहुत सारे जो पार्ट्स हैं, वो आपस में मिलकर काम करते हैं, और जो पार्ट्स होते हैं, they are joined by thousands of ribets, जिसको हम ribets को यहां species के ब्रापर equivalent हमने माना हैं, और जो एर्पलेन है, एर्पलेन है, उसको हमने ecosystem के ब्रापर माना है. इफ एबरी परसंजर ट्रेबलिंग इन इट स्टार्स पॉपिंग और रिबट टो टेक वूम, जैसे पर्तेग परेक परसंजर अगर एक एक रिबट निकालने लगा, जैसे कि अगर हमने पर्तेग ब्रेकव्यक्ति एक एक स्पीसिस को एक्स्तिक्ट करने के लिए अगर अफेक्ट फ्लाइट सेफटी प्रॉपर फंक्शनिंग आप देको सिस्टम इनीशली शुरुआत में इससे किसी भी को सिस्टम को कोई फर्क नहीं पड़ेगा लेकिन जैसे जैसे ज्यादा से ज्यादा रिवेट्स वो रिमूब करेंगे बैसे बैसे जो फ्लेन है वो अनस्ट बढ़ेगा जैसे स्पोस्ट लॉस रिवेट्स ऑन दविंग्स जो विंग्स के उपर रिवेट्स लगें अगर उनको फोल दिया जाए तो क्या होगा विंग्स अलग हो जाएंगे जिससे जो है प्लेन वो क्रैश हो जाएगा इसी तरह से जो की स्पीसीज होती है एको सिस्टम जो है वो डिस्टर्ब हो जाएगा तो आज की वीडियो में इतना ही थैंक्यू वेट मच्छ